नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel law easy में। मैं Pankaj Wadhwani, advocate and law lecturer, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का विषय Human Rights यानी मानव अधिकार, बड़ा ही इम्पोर्टेंट विषय है। मानव अधिकार है क्या, इसको आज हम समझेंगे। सबसे पहले ये मानव अधिकार होते क्या हैं, इसमें एक शब्द लगा हुआ है मानव, इसका स्पष्ट मीनिंग होता है मनुष्य के अधिकार। तो जो व्यक्ति मनुष्य के रूप में जन्म लेता है और मानव के रूप में जन्म लेने से जो उसे अधिकार प्राप्त होते हैं, उन्हीं अधिकारों को मानव अधिकार कहा जाता है। इन अधिकारों को नेचुरल राइट भी कहा जाता है, यानी प्रकृति द्वारा प्रदत्त अधिकार भी इसे कहा जाता है। आप सभी को पता है there are different forms of life, यानी जीवन के अनेक रूप हैं। जीवन के रूप में पौधे भी आते हैं, जीवन के रूप में पशु भी आते हैं, लेकिन पौधे और पशुओं से मनुष्य जो है वो इंटायरली डिफरेंट है, क्योंकि मनुष्य के पास बोलने की क्षमता है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है और उसका ब्रेन जो है, जो मस्तिष्क है, वो बाकी सभी से अत्यधिक डेवलप्ड है। So there are different forms of the life, but human being is very much different. Being taken birth as a human being is different. So we have a power of speech and expression. हम सभी में वाक अभिव्यक्ति की एक महत्वपूर्ण, अ, then है प्रकृति की, जो कि पौधे और जीव जंतुओं के पास नहीं है, और यही चीज़ मनुष्य को बाकी लोगों से क्या करती है, बाकी जीवन के फॉर्म से अलग करती है। अ, we have developed brain. तो वे अधिकार जो हमें फियर एंड हंगरनेस यानी भय और भूख से मुक्ति दिलाने वाले अधिकारों को मानव अधिकार कहते हैं। आप जरा गौर करिए, एक पशु भी है, भले ही वो पावरफुल पशु है, जैसे टाइगर या लायन की बात कर लें, भले ही वो कितने भी पावरफुल हैं, लेकिन फिर भी वो एक भय, भय में जीवन जीते हैं, उनको शिकारी का भय है, लेकिन और भूख, भूख का मतलब हो गया कि उनके पास, अ, राशन इकट्ठा नहीं र-, नहीं रहता है। एनिमल्स जो रहते हैं वो वॉन्डरर रहते हैं इन सर्च ऑफ फूड, लेकिन मनुष्य वो होता है, मानव अधिकार वे अधिकार होते हैं जो मनुष्य को भय और भूख से क्या दिलाते हैं, मुक्ति दिलाने वाले अधिकारों को मानव अधिकार कहा जाता है। और ये अधिकार हमारी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। प्रत्येक मनुष्य में कोई ना कोई आर्ट होता है, कला होती है, उस कला की अभिव्यक्ति तभी हो पाएगी जब आपको मानव अधिकार प्राप्त होंगे। यदि मानव अधिकार प्राप्त नहीं है, आपको बोलने की आज़ादी नहीं है, यदि आप अपने आप को अभिव्यक्त नहीं कर सकते हैं, तो आपका पर्सनालिटी का डेवलपमेंट नहीं हो सकता है। उदाहरण के तौर पर suppose Lata Mangeshkar is very good singer, but अगर मान लीजिए उनकी ये सिंगिंग की जो आर्ट थी, इसको यदि, अ, डेवलप करने का मौका ही नहीं मिला होता, तो क्या आज वो अपनी पर्सनालिटी को इतना डेवलप कर पाती? Amitabh Bachchan is good actor, he has good, uh, ability of the अभिनय की उनमें क्षमता है, पर ये अभिनय की क्षमता यदि उन्हें, अ, स्वतंत्रता नहीं दी जाती अपने आप को अभिव्यक्त करने की, तो क्या उनकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो पाती? नहीं हो पाती। तो मानव अधिकार वह अधिकार होते हैं जो व्यक्तित्व के व्यक्तित्व विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं। और जब से सिविलाइजेशन हुआ है, जब से सभ्यता प्रारंभ हुई है, उस सभ्यता के प्रारंभ के बाद से ही मानव अधिकारों का प्रारंभ माना जाता है। और हमारे सभ्यता के बाद आप सभी को पता है कि समाज का निर्माण हुआ, समाज से राज्य का निर्माण हुआ, और समाज और राज्य ने कुछ अधिकारों को क्या दी, मान्यताएं दी। इन अधिकारों को मानव अधिकार कहा जाता है।
हाँ, वैसे तो भारत में हमारे धर्म में तो इसे वैदिक काल से भी पुराना माना जाता है कि मानव अधिकारों का जन्म वैदिक काल से पुराना है, लेकिन आधुनिक मानव अधिकार का जन्म कहा जाता है इंग्लैंड में 1215 से प्रारंभ हुआ। 1215 में मैग्ना कार्टा, जिसको हम ये कहते हैं कि जो इंग्लैंड के राजा थे, उन्होंने अपनी प्रजा को बतौर गिफ्ट यानी उपहार स्वरूप एक बड़े शिलाखंड पे, एक बड़े शिलाखंड पर कुछ अधिकार लिखवाए थे कि no person will be arrested without ground, किसी व्यक्ति को बिना ग्राउंड के अरेस्ट नहीं किया जाएगा, हर व्यक्ति को बोलने की आज़ादी होगी, अपने आप को अभिव्यक्ति की आज़ादी होगी। ये पहली बार जो लिखे गए थे 1215 में, इन्हें मानव अधिकार का पहला विकास का पहला चरण कहा जाता है। इसके बाद फ्रांस की क्रांति में जो अधिकारों की घोषणाएं हुई, अमेरिका की जो बिल ऑफ राइट्स की घोषणा हुई सत्रह सौ उन्नबे, तो ये जो है मानव अधिकारों के सोपान थे। जैसे मानव अधिकार आगे डेवलप होता रहा और कुल मिला के फाइनल शेप जो है मानव अधिकारों को यूएनओ ने दिया, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, इसने 10 दिसंबर 1948 को मानव अधिकारों की घोषणा की और इसीलिए हम 10 दिसंबर को HR डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। मानव अधिकारों, मानव अधिकार दिवस के रूप में हम 10 दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। अब प्रमुख मानव अधिकार कौन से हैं? यदि कोई बच्चा माँ के गर्भ में आ चुका है तो उसको जन्म लेने का अधिकार होता है, यानी मानव अधिकार मनुष्य के जन्म के पहले से ही प्रारंभ हो जाते हैं। जन्म लेने का अधिकार, जन्म के बाद उसे नाम मिलेगा, नेशनैलिटी मिलेगी, नाम पाने का अधिकार, राष्ट्रीयता पाने का अधिकार, वैक्सीनेशन, उसको प्रॉपर मेडिकल मिलना चाहिए, टीकाकरण होना चाहिए, डिग्निफाइड लाइफ, उसको गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार, बेसिक नीड, जो बेसिक नीड्स होती है, जो आवश्यक जीवन के लिए, सर्वाइवल के लिए आवश्यक वस्तुएं हैं, वो मिलना चाहिए, बेसिक नीड्स। नो एक्सप्लॉयटेशन, ये नेगेटिव राइट है, कोई व्यक्ति किसी का एक्सप्लॉयटेशन नहीं करेगा, अत्याचार नहीं करेगा, शोषण नहीं करेगा। स्लेवरी, आपको पता है कि विश्व में स्लेवरी सिस्टम चलता था, गुलामी प्रथा चलती थी, इस गुलामी प्रथा को भी मानव अधिकार ने आ, समाप्त किया। इसके बाद एजुकेशन, शिक्षा, प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा का अधिकार है, Political rights, economical rights, social rights, ऐसे अनेक राजनीतिक अधिकार, सामाजिक अधिकार और सोशल अधिकार, ऐसे विभिन्न अधिकार और कल्चरल लाइफ, यानी हर व्यक्ति अपनी सांस्कृतिक जीवन जी सकता है, अपनी भाषा लिपि को सुरक्षित रख सकता है। ऐसे अनेक मानव अधिकारों का जन्म हुआ और सुप्रीम कोर्ट के आने के बाद न्यायपालिका ने ऐसे अनेक और अधिकारों की घोषणा की है जो मानव अधिकार में आई है। इस प्रकार मानव अधिकार का दायरा बहुत ज़्यादा विस्तृत हो चुका है। तो ये एक शॉर्ट लेक्चर था जो कि आपको मानव अधिकार के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए बनाया था। काइंड आई होप आपको समझ में आया होगा। Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.